दोस्तों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Whistle Blower या फिर विसल मैकेनिज्म भी इसको बोलते हैं। ये होता क्या है, मैं इसको एक नॉर्मल लैंग्वेज में आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि आप सपोज कीजिए कोई ऑर्गेनाइजेशन है, उसके अंदर कुछ गलत हो रहा है, या तो ऑर्गेनाइजेशन कंप्लीटली पूरा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन खुद तो चलती नहीं, उसको चलाने के लिए कुछ लोग चाहिए होते हैं, उसको बोलते हैं डायरेक्टर्स। और डायरेक्टर्स जब क-, जो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्टर मिला के उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बोला जाता है। अगर वो कंप्लीटली मिलके कुछ गलत कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन में और वहाँ के एम्प्लॉय को या किसी को भी कुछ पता लग जाता है कि यहाँ पे कुछ गलत चल रहा है, और वो पब्लिकली रिवील कर देता है। पब्लिकली कैसे रिवील करेगा, या तो मीडिया के पास चला गया, या फिर उसने सोशल मीडिया पे कुछ पोस्ट कर दिया उससे रिलेटेड कि यहाँ पर ये गलत चला, लेकिन उसका सबूत होना चाहिए, उसका प्रूफ होना चाहिए कि ये गलत हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। उसको एक तरीके से विसल ब्लोइंग बोला जाता है, ठीक है दोस्तों। अब इसको पढ़ते हैं, इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, a person who publicly complains conceal misconduct on the part of an organisation और any person belong to organisation. ये अगर कोई पर्टिकुलर पर्सन भी कंपनी के अंदर गलत करे उसके लिए भी विसल ब्लोइंग हो सकती है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू LODR 2015, आपको पता है LODR किसके ऊपर एप्लीकेबल होता है, वो लिस्टेड कंपनीज के ऊपर एप्लीकेबल होती है, यानी कि यहाँ पर बात हो रही है लिस्टेड कंपनीज की। The company shall establish a whistle mechanism for director and employee, यानी कि लिस्टेड कंपनी के लिए कंपलसरी है कि वो विजिल मैकेनिज्म पॉलिसी स्टैब्लिश करे अपने डायरेक्टर और एम्प्लॉइज के लिए, ठीक है दोस्तों। Also provide direct access to chairman of audit committee in exceptional case, ये बात लिखी हुई है सेक्शन 177 सबसेक्शन 9 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013 कि कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केसेस है कि जिसमें ऑडिट कमेटी के चेयरमैन को डायरेक्ट एक्सेस मिल जाता है Whistle Blower को, कि वो डायरेक्टली उसको रिपोर्ट कर सकता है, उसके बीच में कोई नहीं आएगा कि मैनेजर को बताना है या फिर किसी पर्टिकुलर डायरेक्टर को बताना है, वो डायरेक्टली चेयरमैन से को रिपोर्ट कर सकता है, ठीक है दोस्तों। According to section 302 of Sarbanes Oxley act 2002, ये सार्बेन्स ऑक्सले एक्ट है, ये यूएस कांग्रेस ने इस्टेब्लिश किया था 2002 में, ठीक है दोस्तों। उन्होंने इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हुई है जो कि मैंने आपके पास डिस्कस, वैसे तो बहुत बड़ा है, अगर आप अपनी बुक में इसको पढ़ने जाओगे तो ये बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन जो उसके अंदर मेन चीज़ें थी वो मैंने यहाँ पर 3 पॉइंट में कवर करने की कोशिश की है। Make it illegal to discharge, demote, suspend और डिस्क्रिमिनेट अगेंस्ट Whistle Blower, यानी कि इन्हों, इनके अकॉर्डिंग सार-, सार्बेन्स ऑक्सले एक्ट के अकॉर्डिंग अगर आप Whistle Blower को सस्पेंड करते हो, टर्मिनेट करते हो या फिर उसका डिस्क्रिमिनेशन करते हो तो ये इलीगल है इस एक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है दोस्तों। Criminal liabilities up to 10 years, अगर कोई ऐसा करता है तो उसके अगेंस्ट क्रिमिनल लाइबिलिटी है, वो भी 10 साल के लिए, 10 साल की उसको जेल हो सकती है। Required board audit for hearing complaint of whistle blower. एक तरीके से कमेटी बनी जाती है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, जो कि Whistle Blower की कोई भी कंप्लेन हो उसको सुनने के लिए होनी चाहिए। ये भी इस एक्ट के अंदर बताया गया। हमारे कंपनीज एक्ट, इंडिया का जो कंपनीज एक्ट 2013 है, उसके अकॉर्डिंग किस किस को विजल मैकेनिज्म बनाना कंपलसरी है, तो लिस्टेड कंपनी और कोई भी कंपनी जो पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है वो, प्लस जिसकी बोरोइंग 50 करोड़ या उससे ज़्यादा है, 50 करोड़ या उससे ज़्यादा उसने बैंक से लिया है या पीएफआई से लिया है, उस इन तीन कैटेगरी में जो कंपनीज आती है उनको विजल मैकेनिज्म बनाना कंपलसरी है। ठीक है दोस्तों, डन।